मैं दीपिका एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hockey Asian Champions Trophy 2023 की। थ्री टाइम्स चैंपियन और title favourite Indian hockey team का आज मुकाबला था जापान के खिलाफ और ये मुकाबला खत्म हुआ एक एक के ड्रॉ पर। बात की जाए तो Indian Team ने इस टूर्नामेंट की काफ़ी शानदार शुरुआत की थी। कल के दिन भारत ने अपना ओपनर मुकाबला खेला था चाइना के खिलाफ, जहां पर भारत ने सात दो से जीत दर्ज करते हुए अपने कैंपेन की शुरुआत की। लेकिन Indian Team अपनी इस विनिंग स्ट्रीक को कंटिन्यू नहीं कर पाई और आज का मुकाबला ड्रॉ पर जाकर खत्म हुआ और इसका बहुत बड़ा कारण रहा जापान का लाजवाब डिफेंस। जी हाँ, वहीं बात की जाए तो जापान के खिलाड़ी केन ने अपनी टीम को 28वें मिनट पर लीड दिला दी थी और जापान, अ, फर्स्ट हाफ के एंड पर एक ज़ीरो से लीड कर रही थी, जिसके बाद भारतीय कप्तान हरमनप्रीत सिंह ने तिरालीसवें मिनट पर यानी कि फोर्टी थर्ड मिनट पर इसको इक्वलाइज करते हुए स्कोर को एक एक पर पहुंचा दिया और इसी के साथ आज ये भारत का दूसरा मुकाबला एक एक के ड्रॉ पर जाकर खत्म हुआ। वहीं बात की जाए तो इस नतीजे से ज़रूर जापान की टीम काफ़ी ज़्यादा खुश होगी क्योंकि उन्होंने होम साइड के साथ ड्रॉ वो करने में कामयाब रहे हैं, लेकिन वहीं दूसरी ओर Indian Team अपने पॉइंट्स टेबल में टॉप पर पहुंचने में कामयाब नहीं हो पाई, जहां पर अब फिलहाल कोरिया ही बनी हुई है। और इसी के साथ भारत का इस चैंपियंस ट्रॉफी का दूसरा मुकाबला खत्म हो चुका है। वहीं बात की जाए दो और matches की जो कि आज खेले गए, उनके रिजल्ट्स क्या रहे, तो पहला मुकाबला खेला गया कोरिया और पाकिस्तान के बीच, जहां पर भी एक एक का ड्रॉ ही हमें देखने को मिला। वहीं दूसरा मुकाबला रहा था मलेशिया और चाइना के बीच, जहां पर मलेशिया ने चाइना को पाँच एक से हरा दिया है। अब भारत का अगला मुकाबला रहने वाला है 6 अगस्त, यानी कि परसों को। कल के दिन कोई भी मुकाबला नहीं रहेगा। 6 अगस्त के दिन, दिन भारतीय हॉकी टीम हमें खेलती हुई नजर आने वाली रात साढ़े आठ बजे। तो आप सभी ज़रूर जुट जाइएगा इस मुकाबले को देखने के लिए और आप इस मैच को लाइव देख सकते हैं Star Sports First, Star Sports Select H D two और फैन कोड ऐप पर। उम्मीद करेंगे कि इस तीसरे मुकाबले को भारत जीतने में कामयाब रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट्स जानने के लिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़े रहें, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.